Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, Number Analogy का मैं एक और वीडियो लेकर के आ गया, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न मुझको लगे ये, और ये लगे क्यों, मुझे ये प्रश्न इंपॉर्टेंट क्यों लगे भाई, इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि ये सभी प्रश्न परीक्षा में आए हुए हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट लगे, और इन प्रश्नों में जो लगने वाला लॉजिक है वो मुझे इंपॉर्टेंट लगा। जो, जो लॉजिक इन प्रश्नों में लग रहा है वो लॉजिक मुझे बहुत महत्वपूर्ण लगा, इंपॉर्टेंट लगा, इसलिए ये प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, छह का रिलेशन दो सौ बावन से है भाई, छह का रिलेशन दो सौ बावन से है, तो पांच का रिलेशन यहां पर किस संख्या से बनेगा भाई? एक बात मैं हमेशा कहता हूं, जब इस तरीके का प्रश्न आ जाए कॉपी और पेन लेकर के बैठा कर रहे हैं, वीडियो को पॉज करके सबसे पहले खुद से कोशिश कर रहे हैं अपना क्या आंसर आ रहा है। ठीक है, छह का रिलेशन भाई दो सौ बावन से है, जो रिलेशन यहां लग जाएगा उसी रिलेशन से आप यहां पर संख्या पता कर लेंगे। अब छह से दो सौ बावन कैसे बनेगा? आपके पास भाई छह है, अब मैं ऐसा क्या करूं कि छह से दो सौ बावन बना लूं। सबसे पहली बात, अगर मैं छह का कर दूं क्यू, छह का अगर मैंने क्यू किया तो दो सौ सोलह होता है, दो सौ बावन तो फिर भी नहीं हुआ। मैंने क्या किया, छह का क्यू कर दिया। अब मैं क्या करूं, छह का स्क्वायर कर दूं तो कितना होता है, छत्तीस होता है। अब मैं क्या करूं, उनको जोड़ दूं, छह छह बारह का दो, कैरी का वन, एक और तीन चार, कैरी का वन जोड़ेंगे तो पांच और ये दो, कितना हो गया भाई, दो सौ बावन हो गया कि नहीं हो गया? दो सौ बावन चाहिए था, दो सौ बावन हो गया। कैसे हो गया? छह का क्यूब किया, छह का स्क्वायर किया, दोनों को जोड़ दिया, इस तरीके से हुआ। यहां पर भी वही करेंगे, पांच का क्यूब करेंगे, पांच का स्क्वायर करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। तो पांच का क्यूब कितना होता है भाई, एक सौ पच्चीस, और पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, दोनों को जोड़ दूंगा एक सौ पचास हो जाएगा। एक सौ पचास कहां पर है, एक सौ पचास आपके सी ऑप्शन में है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो गया। तो मैंने पहले ही बोला था लॉजिक इंपॉर्टेंट है इन प्रश्नों का, सबसे हटके है, तो इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पूरा वीडियो देखिएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सात का रिलेशन तीन सौ उनतीस से है तो नौ का रिलेशन किस संख्या से बनेगा? सात का रिलेशन तीन सौ उनतीस से है भाई, एक बार खुद से करके देख लेंगे आप इस प्रश्न को तो बहुत अच्छा रहेगा, एक बार खुद से करके देख लेंगे तो, क्योंकि मुझे इस प्रश्न का जो लॉजिक है बहुत ही जबरदस्त लग रहा है भाई, बहुत ही जबरदस्त लॉजिक है। ठीक है, सात का रिलेशन तीन सौ उनतीस से, मैं क्या करूं कि सात से तीन सौ उनतीस बन जाए। अगर मैं सात का क्यूब करता हूं, सात का अगर मैं क्यूब करूंगा तो तीन सौ तैंतालीस होता है, ये बात आप सभी को पता है, लेकिन मेरे पास क्या दे रखा है, तीन सौ उनतीस, तीन सौ तैंतालीस नहीं, तीन सौ उनतीस दे रखा है। अब तीन सौ उनतीस होता है, लेकिन क्यूब करने से तो क्या हो गया, तीन सौ तैंतालीस आ गया, तीन सौ उनतीस से बड़ी संख्या आ गई यहां पर, आ गई कि नहीं आ गई, क्या आ गई, बड़ी संख्या। तो मैंने क्या करूंगा, मेरे पास सात है ना, सात का मैंने क्यूब कर लिया, अब इसी सात का दो गुना कर दूं इसी सात का दोगुना कर लूं और इसमें से घटा दूं, तो सात दूनी का कितना हो जाएगा भाई चौदह, अब घटा दूं इसमें से, मतलब सात का क्यूब करके सात का दो गुने कोई घटा दूंगा मैं, तो 343 में से चौदह अगर मैं घटा देता हूं तो मेरे पास कितना बचेगा, तीन सौ उनतीस बचेगा, जो कि यहां पर दे रखा है। ठीक है, जिस संख्या का मैंने क्यूब किया उसी संख्या का मैंने दो गुना करके घटा दिया। तो अब मेरे पास नौ है तो मैं नौ का क्यूब करूंगा भाई, नौ का क्यूब कितना होता है, सात सौ उनतीस होता है। मैंने यहां पर सात का क्यूब किया था, सात के दो गुने को घटाया, नौ का क्यूब करूंगा तो नौ के दो गुने को घटाऊंगा, ठीक है, घटा दूंगा। नौ दूने का कितना होता है भाई अठारह, घटा दूंगा। तो सात सौ उनतीस में से मैं अठारह घटा दूंगा, कितना बचेगा, सात सौ ग्यारह बचेगा। सात सौ ग्यारह बी ऑप्शन हो गया प्रश्न का सही आंसर। क्लियर है? उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सात के बट्टे में पचास, नौ के बट्टे में बयासी, तेरह के बट्टे में एक सौ सत्तर है, तो यहां पर क्या आएगा? संख्याओं को अगर आपने ध्यान से देखा तो समझिए आपको आपका आंसर मिल गया। सात के बट्टे में क्या है पचास, सात के बट्टे में पचास, पचास का मतलब क्या है, अगर आप सात का स्क्वायर करें और उसमें एक जोड़ दें तो पचास हो जाएगा, क्योंकि सात है ऊपर, सात का स्क्वायर उनचास, उनचास में एक जोड़ देंगे तो पचास। ठीक है, अब यहां पर भी ऐसे समझो, ऊपर क्या है नौ, बटे में क्या है बयासी है, तो बयासी क्या होगा, आप नौ का स्क्वायर करेंगे, नौ का स्क्वायर करेंगे और उसमें एक जोड़ देंगे तो बयासी, क्योंकि नौ का स्क्वायर इक्यासी होता है। तो कुछ लॉजिक समझ में आया कि नीचे और ऊपर वाली संख्या का क्या रिलेशन है। जो संख्या ऊपर में है उसी का स्क्वायर प्लस वन नीचे है, जैसे कि सात ऊपर है तो सात का स्क्वायर प्लस वन, नौ ऊपर है नौ का स्क्वायर प्लस वन, उसी तरीके से आपकी तेरह ऊपर है तो पटे में क्या आएगा, तेरह का स्क्वायर प्लस वन, तेरह का square one six nine, one six nine one जोड़ूंगा तो वन सेवेंटी हो जाएगा। तो जो संख्या ऊपर है उसी संख्या का स्क्वायर प्लस वन बटे में है। अब जैसे कि पंद्रह ऊपर है तो बटे में क्या आएगा, पंद्रह का स्क्वायर प्लस वन, लेकिन ये तो पंद्रह का स्क्वायर दे रखा प्लस वन नहीं दे रखा तो गलत हो गया। यहां पर क्या आएगा, पंद्रह का स्क्वायर प्लस वन, ये तो पंद्रह का स्क्वायर माइनस वन है तो ये गलत हो गया क्योंकि प्लस वन होना चाहिए। पंद्रह का स्क्वायर प्लस वन, भाई पंद्रह का स्क्वायर एक सौ पच्चीस प्लस वन कर देंगे तो एक सौ छब्बीस, सी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। क्लियर होगी बात, सभी की समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आठ का रिलेशन बहत्तर से है और यहां पर दोनों ही जगह पर क्वेश्चन मार्क दे दिया भाई, दोनों ही जगह पर, एक जगह दिया जाता तो प्रश्न इतना कठिन नहीं रहता, अब दोनों ही जगह जगह दे दिया तो प्रश्न कठिन हो गया। ठीक है, आठ से बनाइए बहत्तर पहले तो आठ से बहत्तर कैसे बनेगा कि आठ है आपके पास, अगर आप आठ का गुना नौ से कर दें तो आठ ने बहत्तर होता है, ठीक है, अब इसमें क्या रिलेशन बन गया? रिलेशन ये बना कि जो मेरे पास पहली संख्या थी उसका गुना मैंने उसकी अगली संख्या से कर दिया है। उसी तरीके से यहां पर जो मेरे पास संख्या होगी उसका गुना मैं उसकी अगली संख्या से कर दूंगा। तो यहां पर 11 है पहली संख्या, 11 का गुना 12 से कर दूंगा तो 132 होता है, बिल्कुल सही। 15 का गुना 16 से करूंगा 625 नहीं होता, ठीक है। 13 का गुना 14 से करूंगा तो 156 नहीं होता, ठीक है। 12 का गुना 12 से 144 होता है, 13 से करना पड़ेगा अगले संख्या से। जैसे 8 का गुना मैंने अगली संख्या से किया, उसी तरीके से 11 का गुना मैं उसकी अगली संख्या से करूंगा 12 से तो 132 होता है। होता है कि नहीं होता? करके देख लीजिए भाई, 11 गुने 12 132 होता है, मुझे तो पता है, करके देख लूंगा मैं। बारह एक कम बारह का दो कैरी का वन, बारह कम बारह कैरी का वन, तेरह हो गए एक सौ बत्तीस। आगे सबकी समझ में बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बहत्तर है, एक सौ आठ है, दोनों ही जगह पर फिर से क्वेश्चन मार्क। भाई ये डबल डबल क्वेश्चन मार्क वाले प्रश्न फिर से आ गया, बार बार आ रहा है। बहत्तर एक सौ आठ दोनों जगह क्वेश्चन मार्क। तो यहां पर मैं इन दोनों का पहले रिलेशन बनाता हूं। ये कितना में मेरा बहत्तर है, तो बहत्तर और यहां पर क्या है एक सौ आठ, तो कुछ कॉम्बिनेशन है दोनों में। मुझे एक कॉम्बिनेशन नजर आ रहा है, क्या नजर आ रहा है मैं आपको बता दूं। अगर मैं बारह का गुना छह से करूं तो बहत्तर होता है, और मैं बारह का गुना ही नौ से करूं तो एक सौ आठ होता है। बारह छह बहत्तर, बारह निम्मा एक सौ आठ। तो बारह का गुना हो रहा है दोनों ही जगह पर, एक जगह छह से हो रहा है, एक जगह नौ से हो रहा है। तो यहां पर भी जो गुना होगा दोनों जगह वो सेम संख्या से होगा, और वो छह से और नौ से होना चाहिए। छह से और नौ से, कितने से? छह से होना चाहिए गुना, और गुना होना चाहिए भाई नौ से। ठीक है, इतना क्लियर। अब किस संख्या को होना चाहिए? बारह से हो सकता तो बारह से, या कोई और संख्या से हो सकता तो कोई और संख्या से। अब मैं बारह का गुना, बारह का गुना छह से किया, बारह का गुना नौ से किया। अब यहां कोई भी संख्या हो उसका यहां पर भी गुना छह से होना चाहिए, यहां पर और यहां पर वो संख्या आपकी आना चाहिए। जैसे कि मैं आपका गुना बारह से करके देखो, बारह छिंग बहत्तर, बहत्तर ऑप्शन में नहीं है पहली जगह। तेरह से करूंगा तेरह छिंग अठहत्तर, अठहत्तर भी ऑप्शन में नहीं है। चौदह से करूंगा चौदह छिंग चौरासी, चौरासी आपके ऑप्शन में दे रखा है सी ऑप्शन में चौरासी। ठीक है, चौदह से किया तो चौरासी है, चौदह से मैं यहां पर भी करूंगा, चौदह निम्मा कितना होता है एक सौ छब्बीस, और एक सौ छब्बीस भी है, तो इसका मतलब यहां पर भी चौदह से गुना होगा और यहां पर भी गुना चौदह से होगा। चौदह से गुना करेंगे चौदह छिंग चौरासी आ जाएगा यहां पर, और चौदह का गुना नौ से करेंगे तो यहां पर आ जाएगा एक सौ छब्बीस। तो इसका मतलब सी ऑप्शन सही आंसर है आपका। मैंने पहले ही बोला था, वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि इन सभी प्रश्नों के जो लॉजिक हैं वो हटके हैं और इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वीडियो महत्वपूर्ण है आज का। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पैंतीस का रिलेशन छियासठ से है तो उनतीस का रिलेशन किस संख्या से है? भाई पैंतीस से आपका छियासठ है तो उनतीस से क्या बनेगा? पैंतीस से छियासठ कैसे बनेगा? अगर आप पैंतीस का गुना दो कर दें तो पैंतीस का गुना दो कर देंगे, सत्तर माइनस चार कर देंगे छियासठ। उसी तरीके से आप उनतीस का गुना दो कर दें अड़सठ और माइनस चार कर दें तो चौसठ, लेकिन चौसठ यहां पर है नहीं।
नहीं है भैया चौसठ, कोई बात नहीं। उनतीस का गुना दो से कर देंगे तो अट्ठावन होता है, ठीक है, अड़सठ नहीं अट्ठावन होता है। तो अट्ठावन होता है तो भाई अट्ठावन में से भी चार माइनस कर दो तो चौवन, चौवन भी ऑप्शन में नहीं है। तो इसमें कुछ अलग ही लॉजिक है। क्या लॉजिक है देखिए, उन पैंतीस से हमारा कितना हो रहा है छियासठ, तो पैंतीस में मैं कितना जोड़ूं कि छियासठ हो जाए, इकतीस जोड़ के छियासठ। अब मैंने यहां इकतीस जोड़ा तो मैं यहां पर भी इकतीस जोड़ देता हूं, उनतीस में इकतीस जोड़ूंगा तो साठ हो जाएगा मेरा, ऑप्शन में भी होना चाहिए साठ, तो साठ मेरा कहां पर है, सी ऑप्शन में साठ दे रखा है। ये आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। क्लियर होगी बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रश्न की आप लेंथ देखेंगे तो बहुत बड़ा प्रश्न होता जा रहा है। चौदह रेशियो नाइनटी एट रेशियो अठारह प्रोपोर्शनल, मतलब रेशियो में इस बार तीन संख्या यहां पर, वैसे तो एक ही होती है, दो होती है, तीन दे रखी है आपको। बड़ा प्रश्न कर दिया, कोई बात नहीं भाई, प्रश्न को बड़ा कर दिया है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, प्रश्न को बड़ा कर दिया कोई बात नहीं, फिर भी हम सॉल्व करेंगे, कोई ना कोई लॉजिक हम फिर भी लगाएंगे। तो सबसे पहले लॉजिक तो हमें यही लगाना है प्रोपोर्शनल से पहले, ठीक है। चौदह अठानवे अठारह, मेरे पास पहली संख्या चौदह है, क्या करूं कि चौदह से अठानवे बन जाए। अगर मैं चौदह का स्क्वायर कर दूं तो कितना होता है, वन नाइनटी सिक्स होता है चौदह का स्क्वायर। अब वन नाइनटी सिक्स को अगर मैं दो से डिवाइड कर दूं तो कितना होता है, नाइनटी एट हो जाएगा। तो चौदह के स्क्वायर करके हमने नाइनटी एट बना लिया। अब नाइनटी एट बन गया तो अब अठारह बनाइए भाई, नाइनटी एट बन गया, अब अठारह बनाइए, बनेगा कि नहीं बनेगा? देखिए इससे मैंने इसको बना लिया। कैसे बनाया, मेरे पास चौदह था, चौदह का स्क्वायर किया तो वन नाइनटी सिक्स होता है, उसको दो से डिवाइड किया तो मेरे पास अट्ठानवे हो गया, ये बन गया। इससे मैंने इसको बना लिया। अब मैं इससे इसको बना करके देखता हूं, ठीक है। इसी तरीके से मेरे पास क्या है, अठारह है। अठारह का स्क्वायर करूंगा कितना होता है भाई, अठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस, डिवाइडेड बाय टू कर दूंगा, कटा लो, दो एक कम दो, दो छिक्के बारह, दो दूने का चार, एक सौ बासठ हो गया, एक सौ बासठ बन गया। जो लॉजिक मैंने यहां लगाया वही लॉजिक मैंने यहां लगाया। अब मैं वही लॉजिक यहां लगाऊंगा कि नहीं लगाऊंगा? बिल्कुल लगाऊंगा। मेरे पास छब्बीस है, छब्बीस का स्क्वायर करूंगा कितना होता है, छह सौ छिहत्तर होता है, डिवाइड बाय टू कर दूंगा, दो तिरिक का छह, दो तिरिक का छह, दो अट्ठे सोलह, तीन सौ अड़तीस आ गया भाई। ये आपके प्रश्न का सही आंसर है, तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस है आपके सी ऑप्शन में। भाई जो लॉजिक सेम लॉजिक लगा है तीनों ही जगह पर, अलग अलग लॉजिक नहीं, सेम लॉजिक है, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इस प्रश्न में सभी जगह पर बड़ी बड़ी संख्याएं, कोई बात नहीं, जब बड़ी बड़ी संख्या के प्रश्न होते हैं तो या तो जोड़ के सॉल्व होते हैं या फिर घटा के। अब मैं पहली संख्या का पहली से बनाऊंगा तो पहली का पहली से बनाऊं, छह से पांच हो गया, एक कम हो गया, चार से तीन हो गया, एक कम हो गया, एक से जीरो हो गया, एक कम हो गया, पांच से चार हो गया, एक कम, मतलब इस इन सभी संख्याओं में से एक कम करके यहां लिखा गया। तो यहां पर भी इन सभी संख्याओं में से एक कम करके लिखूंगा तो सात में से एक कम करके लिखूंगा छह, आठ में से एक कम करके लिखूंगा सात, और नौ में से एक कम करके लिखूंगा आठ, छह में से एक कम करके लिखूंगा पांच, छह सात आठ पांच। कहां पर है भाई छह सात आठ पांच? छह सात आठ पांच डी ऑप्शन में है। प्रश्न खत्म।
जितनी बड़ी संख्या उतनी ही आसानी से प्रश्न खत्म। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दो का रिलेशन नौ से है तो दोनों ही जगह पर फिर से क्वेश्चन मार्क। भाई यहां पर इस वीडियो में बार बार दोनों जगह पर क्वेश्चन मार्क आ रहा है, कोई बात नहीं, तरीका हम आपको बता के चल रहे हैं, घबराया करो मत, डबल मार्क आ जाए कोई बात नहीं, प्रश्न फिर भी होगा। दो से नौ बनाना है आपको। दो से नौ कैसे बनेगा? अगर मैं दो की पावर तीन करूं प्लस वन करूं तो नौ बन जाएगा, क्योंकि दो की पावर तीन का मान आठ प्लस वन कर दूंगा तो नौ। उसी तरीके से यहां पर मैं कोई संख्या एक ऐसी लूंगा, कोई भी एक संख्या जिससे कि आपका यहां पर भी संख्या बनेगी, यहां पर भी। जैसे कि यहां पर मैं संख्या ले लूं चार, भाई चार की पावर तीन प्लस वन, तो चार की पावर तीन का मान भाई कितना होता है? चार की पावर तीन का मान चौसठ होता है, प्लस वन कर दूंगा तो पैंसठ हो जाएगा। तो यहां पर तो आपका कितना आना चाहिए भाई चार, और यहां कितना आना चाहिए भाई पैंसठ। तो यहां पर किस ऑप्शन में? चार और पैंसठ सी ऑप्शन में है। ठीक है, मैं कोई और भी रख के देख लेता, जैसे कि यहां पर मेरे पास दो की पावर तीन का मान आठ हो जाता है, और दो की पावर तीन का मान आठ में उसमें एक जोड़ता तो नौ होता, पैंसठ तो होता नहीं। उसी तरीके से यहां पर, यहां पर भी नहीं होता, ठीक है, उसी तरीके से यहां पर भी नहीं होता, मैंने इसीलिए यहां पर इसको डायरेक्ट रखा था। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 441 का रिलेशन 21 से है, फिर से दोनों जगह क्वेश्चन मार्क। भाई ये दोनों जगह क्वेश्चन मार्क वाला जो प्रश्न है इस बार मैं आपको ये होमवर्क के लिए दूंगा। ये प्रश्न मैं इस बार आपको होमवर्क के लिए दूंगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए अपना अपना क्या आंसर है। ठीक है, कर लेंगे, इजी प्रश्न है, आसान है, बहुत आसान है, ठीक है, कर लेंगे। तो आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।